हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका इस वीडियो में। और ये वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है, वीडियो को एंड तक जरूर देख लेना। दोस्तों आपने देखा होगा पिछले कई महीनों से व्हाट्सएप को लेकर के, Instagram को लेकर के और Facebook को लेकर के एक कंट्रोवर्सी चल रही है। कंट्रोवर्सी इन the sense मतलब एक सरकार के साथ एक अनबन चल रही है, क्योंकि इनको बैन करने का प्लान किया जा रहा है इंडिया के अंदर। आपने अब से 1 से 2 महीने पहले आपने ये चीज़ें चर्चा में सुनी होंगी कि भाई ये चीज़ें बैन की जा रही है। इसको एक डेट भी दे दी थी कि उस डेट तक अगर उन्होंने गाइडलाइंस फॉलो नहीं की है इंडियन गवर्नमेंट्स की तो शायद उसको बैन कर देंगे। लेकिन मैं आपको बताता हूं वो बैन नहीं हुए थे, ठीक है। अब मैं आपको बताता हूं भाई बैन क्यों होने वाली थी ये एप्लीकेशन और क्यों नहीं हुई है। मैं आपको बताता हूं भाई, आपने देखा होगा सोशल मीडिया पर, Instagram पर, Facebook पर कितना मतलब अश्लीलता को बढ़ावा दिया जा रहा है। मतलब अश्लीलता इन the sense जो भी आप ओपनली आप देख सकते हो वहां पर वीडियो, ऐसी वीडियो नहीं है जो हम अपनी फैमिली के साथ देख सकते हैं, ऐसी वीडियो है कि भाई हम फैमिली के साथ देख ही नहीं सकते। तो इस तरह की वीडियो को Facebook, Instagram बहुत ज़्यादा बूस्ट करता है अपनी साइड से, तो कहीं ना कहीं ये गलत है आने वाली जनरेशन्स के लिए। और जैसा हमारी फैमिली है हम उसके सामने नहीं देख सकते वीडियो। हमारी इंडियन गवर्नमेंट्स ने उस पर एक गाइडलाइंस जारी करी थी कि भाई अगर आपने गाइडलाइंस को वॉयलेट किया तो हम इंडिया के अंदर ये तीनों चीज़ें हम सोशल मीडिया आपका बैन कर देंगे। तो गाइडलाइंस के अकॉर्डिंग गाइडलाइंस को उन्होंने फॉलो नहीं किया, फिर भी मतलब बैन नहीं हुआ। तो कहीं उनकी बात हो गई है इस चीज़ को लेकर, हम उसको अश्लीलता को अब नहीं फैलाएंगे what ever, मतलब कहीं ना कहीं ये रुक गया था। जो भी गवर्नमेंट की या इनकी बात हुई होगी सोशल मीडिया के जो इसके ऑनर हैं उनसे बात हुई होगी कुछ ना कुछ, तो जिस वजह से ये बैन होने से रुक गया, ठीक है। चलो ये बात हुई पुरानी, लेकिन अभी हाल ही में 15-20 दिन पहले, अभी हाल ही में शायद सेकंड लास्ट वीक आपने देखा होगा फिर से इन तीनों चीज़ों ने वर्क करना बंद कर दिया था। व्हाट्सअप ने भी, Facebook ने भी और Instagram ने भी। मतलब किसी के पास कोई मैसेज नहीं आ रहा था, नहीं जा रहा था। मतलब वो मैंने तकरीबन 9:30 बजे से ये स्टार्ट हुआ था और सुबह 3-4 बजे ये मतलब तकरीबन 6 से 8 घंटे मतलब ये बंद रहा। और मैं आपको बता दूं भाई इतने घंटे में मतलब रात के 9:30 से 3-4 बजे ये ओपन हो गया था, 6 से 7 घंटे में भाई $7 बिलियन का उनका नुकसान हो गया था। उसमें भी मतलब यही कंट्रोवर्सी चल रही थी, मतलब उसमें इसमें ये बंद होने का कारण ये था कि भाई उसके एक एम्प्लॉय को वहाँ की हकीकत पता चल गई थी कि ये अश्लीलता को ही बढ़ावा दे रहे हैं। उसकी एम्प्लॉय की वजह से आपने बहुत सारी वीडियोस के अंदर देखा होगा जो वहाँ पर एक एम्प्लॉय थी वो वहाँ पर काम कर रही थी, इसलिए वहाँ पर उसने शायद जॉब छोड़ भी दी है अपनी, क्योंकि वो लोग ज़्यादा बूस्ट कर रहे थे अश्लील वीडियो को, इस वजह से ये नेटवर्क बंद कर दिए गए थे, इनको डाउन कर दिया गया था ताकि वो चीज़ ज़्यादा वायरल ना हो, क्योंकि उससे बैड इफेक्ट पड़ता है सोशल मीडिया पर। तो अब मैं आपको बताता हूँ भाई ये सब चीज़ें मतलब व्हाट्सअप, चलो ये तो सब लोग यूज़ कर ही रहे हैं, Instagram और Twitter. व्हाट्सअप को बहुत कम मतलब रेशो में यूज़ किया जा रहा है as compare to Telegram. Telegram पर बहुत लोग आ रहे हैं भाई, टेलीग्राम एक बहुत अच्छा एप्लीकेशन है। यहाँ पर एक ये ट्रस्ट एप्लीकेशन है। बहुत लोग व्हाट्सअप को छोड़कर, इवन मेरे ऑफिस के अंदर भी बहुत लोगों ने व्हाट्सअप छोड़ दिया है, टेलीग्राम पर आ रहे हैं। ठीक है, टेलीग्राम भी बहुत एक अच्छी एप्लीकेशन है, एक ट्रस्ट एप्लीकेशन है। और व्हाट्सअप को इसलिए बैन करने की बात चल रही थी कि क्योंकि उसके अंदर हमारा डाटा बताया जा रहा था कि भाई हमारा डाटा लीक हो रहा है। लीक होने के बाद वो फिर हमारा शायद ब्लैकमेल करते हैं कि आपका डाटा हमारे पास है, इतना पैसे दे दो तभी हम आपको छोड़ेंगे, नहीं तो हम आपका डाटा सोशल मीडिया पर वायरल कर देंगे। कुछ इस तरह की बातचीत थी। ठीक है, तो इस वजह से व्हाट्सअप के को लेकर के भी काफ़ी चर्चा में चल रहा था कि हम व्हाट्सअप को भी बैन कर देंगे। तो इसलिए उस चीज़ को लेकर के लोग अपना डाटा, मेरा डाटा लीक ना हो जाए, उस चीज़ को लेकर के लोगों ने इस टेलीग्राम पर बहुत सारे अकाउंट्स बना लिए हैं। और टेलीग्राम पे भी ग्रुप्स बना सकते हैं आप, वहाँ पर भी जिस तरह से व्हाट्सअप में ग्रुप बनते हैं इसी तरह से टेलीग्राम में भी ग्रुप बना सकते हैं। इवन मैं दोनों चीज़ यूज़ कर रहा हूँ भाई, व्हाट्सअप भी और टेलीग्राम भी। तो भाई मेरे को तो फिलहाल कोई दिक्कत नहीं है और I hope आपको भी कोई दिक्कत ना आए भाई, आपका डाटा भी ना लीक हो। ठीक है, तो भाई यही है कि भाई व्हाट्सअप से आप इस वीडियो का माध्यम मतलब यही है कि भाई व्हाट्सअप से लोग बहुत सारे टेलीग्राम पर आ रहे हैं। तो अगर आप भी टेलीग्राम पर आना चाहते हो तो भाई आओ, अच्छी एप्लीकेशन है और समझो भाई, और बहुत लोग अर्निंग भी कर रहे हैं वहाँ से भाई। आपके पास ग्रुप्स होंगे, आप किसी भी ग्रुप में ज्वाइन हो जाओ वहाँ पर। व्हाट्सअप से थोड़ा सा डिफरेंट है वहाँ का तरीका थोड़ा सा, है ना, उसमें बहुत अच्छी अच्छी चीज़ें, मतलब हम अपना बिजनेस को ग्रो कर सकते हैं टेलीग्राम के through as compare to WhatsApp. हम टेलीग्राम के अंदर ज़्यादा जो भी हमारा ऑफलाइन बिजनेस है उसको हम ऑनलाइन ला सकते हैं एक टेलीग्राम ग्रुप बना करके। ठीक है, और मुझे बहुत अच्छा लगा भाई, टेलीग्राम मैं काफ़ी टाइम से यूज़ कर रहा हूँ। अगर आपको अच्छा लगता है तो भाई आप भी यूज़ कर लेना। I hope आपको समझ आ गया होगा जो मैं आपको समझाना चाहता हूँ। तो दोस्तों मैं आशा करता हूँ आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ इसको लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। Thank you.